प्रयाग राज सिविल लाइंस में शनिवार साम बड़ा हादसा होते होते टल गया यहां रेड सिंगल देख खड़े रागीरों पर फिछे से आई रोडवेज बसने टकर मार दी इसमें एक बायक सवार तो बस के नीचे आ गया जबकि अन्य लोग चिटक कर दूर जा गिरे गनीमत रही की हादिसे में किसी की जान नहीं गई वरना नुकसान बड़ा हो सकता था सुचना पर पोची पुलिस ने बस को कबजे में ले लिया है जबकि चालक फरार हो गया अच्छे से रोडवेज बस आई और चौराहे पर खड़े राकीरों को चपेट में ले लिया घटना का पूरा वीडियो सीसी टीवी कैमरे में कैद हो गया प्रयाग राज से अग्रज यादो की रिपोर्ट पीलीबी सुष्ण विबाग 26 अक्तूबर को जिला अधिकारी ववेश्री वास्तोयम पुलिश अदिच्छक अभिशेक दिच्छित द्वारा तेहवारों को दिश्टिगत रखते हुए साइकल द्वारा नगर की गलियों में भ्रमड कर साफ सफाई की ब्योस्था का जायज संदे धाल लिया गया मुथ द्वारा नकताादा थाये से होते हुए गौनहिया चह रहा गांधी स्टेडियम रोड महला सुनगरी चन गलींसे होते हुए पूराना बिशर्पूर्स स्टेशन सुन गरी चहराया गास देश्र चैने मुंखि बाजार। पाले मिया मजार वह वेलों का चौरा होते हुए नकटा दाना चौरा तक साइकिल द्वारा भ्रमर करते हुए नालियों की साफ सफाई वह कुड़े दानों में से कुड़ा उठाने की बेवस्था का निरच्छड किया गया निरच्छड के दोवरान BSNL ऑफिस के पास कुड़ा कच्छड पाये जाने पर अधिशाशी अधिकारी नगर पालिका को ततकाल साफ सफाई कराने के निरच्छ दिये इसके पश्षवाद गांधी इस्टेडियम रोड पर नाले की साफ सफाई का जायजा लिया गया गंदगी पाय जाने पर ततकाल नाले की साफ सफाई कराते हुए ततकाल कुड़ा उठाने के निर्देश दिये साथ ही साथ अधिशाशी नगर पालिका को निर्देश दिये कि जो भी दुकानदार नालियों में कुड़ा डालते हुगे पाय जाए तो उन पर ततकाल जुर्माना लगाया जाए निरचड के दौरान गैस चोराहे पर कुड़े का धेर लगा होने पर ततकाल कुड़ा उठाने के निर्देश दिये और यह सुचित किया जाए कि कहीं भी इस तरह कुड़े का धेर जमने पाये निरचड के दौरान जिला दिकार एवं पुलिश अदिच्चक द्वारा आहम जन मानस से बादचीत कर साफ सफाई का जाज़ा लिया गया निरचड के दौरान जीला अधिकारी महोदे द्वारा बीना हेलमेट चला रहे बाइक सवारों को हेलमेट लगाने के लिए प्रेजित किया गया निरचड के दौरान अगर की सुरक्षा बेवस्था एवं याता यात की बेवस्था का जैजा लिया गया और जहां भी कमी आई तदकाल ठीक कराने हे तुर निरदेश दिये गए भागल पूर कहल गाउ एक चारी त्री मुहान के रोहित मुनी और उनकी पत्नी को मानो तसकरी के आरोप में नियाले से मिला क्लिन चिट एक चारी त्रीमुहान निवासी रुवित मोनी और उनकी पत्नी प्रभादेवी को मानव तसकरी के मामले में जूटे आरोब के नाम जट अभ्यूक्त बनागर पुलिस ने ग्रिफतार कर जेल बेज दिया था मामले में नियाले द्वारन दोस्त साबित हुई और दोनों को दोस्त मुक्त करार देकर रिहा कर दिया गया हुआ अचेर के इंडियाट रिय गिजला नाम को आप बावाबामडेर नीटर्ट रिस He elected नई मांच के इंडियो चलाता, आख़र। प्रियास करता था हमेशा किसी नों किसी वज़ा से उप्रोगता है और उसमें जूलाइट हमें आके जर्खंड जीला है उलिशा बादर पिसंदेगा नाम के वहां प्रोना है एक मानव तसकरी का हमारे उपर आरोप हम दोनों पत्री पत्री के लिए रोजपार मोनी और हमारे पत्री प्रोन मोनी का उफाईयार गरिट है कागजी पर के लिए चलती रही पर पुलीश हमीं कवी ताच नहीं किया इस्टे साथ हमें और अचानक हमें बीते 2018 में 23 सुसंबर 2018 हमारे पत्री में विशाल कर्मा महसब करता है अधियास्यों का इत्रम पराह कर्मा महसब विशा अधिया पर अनुरात बुप्ताजी जारखांड को और उनके आदेश पर निस्पक्स जाच भी हुई और उसमें लास्ट पेज में लिखा है कि ये जाच के दवरान ये केस ऐसा प्रटिपान नोम्मों राइक कि ये बुन्याद तेस लगा है वही मामले से आहत गाव वालो एवं सोयम सेवी संस्था द्वारा रीहा करने पर दोनों पती पतनी को गाजे बाजे के साथ माला पहना कर समान कर लाया गया और संस्था के लोगों ने प्रशासन से अपेल किया कि इस तरह घटना की पूनर बृत्ति ना हो और किसी निर्दोस व्यक्ति को जुटे आरोप में फसा कर परिशान ना किया करे भागलपूर से मुहमत कामरान आलम की रिपोर्ट रोहिद रिया के सम्मान में आये हैं और मैं इसी घटना का मिंदा करता हूँ जब इंटी ग्रतारी हुई थी तब यहीं कहलगा खाना की द्वारा की गई थी तब मैं वहीं था साथ साथ का विकास वकास सुशासन का नाम देता है तो मैं उन से मान करता हूँ sociale मिडिया पर्टल मिडिया के माधृम से, की इस तरह कि घटना का पुन्दावर इतनी ना हो हर आदमी का अपना सेंटिमेंट होता है, सम्मान होता है और निर्दोस लोगों को जूटे मामले में फसा कर इस तरह से उनको परिसान करना यह नियाय उचीत नहीं है और मैं सरकार के माद को और अस्तानिय परशासन, पुलीस परशासन को कहना चाहता हूँ कि जाकर इस तरह की घतना को जो है बार बार जुराई ना जाए ताकि लोगों का जो विश्वास है नियाय में परशासन में वो बनी रहे और आज जो हमें नियाय मिला है मैं उस नियाय का सम्मान करता हूँ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस सब्सक्राइशान होता है प्राजित नहीं और आज वह सिद्ध हुआ चरितार्थ हुआ लखिमपूर मैलानी खीरी में 26 अक्तूबर को लखनो मंडल की रेलवे स्टेशन मैलानी जक्षन में लखिमपूर मैलानी के बीच CRS का टाइल किया गया CRS के साथ DRM विजे लक्षमी कौसिक भी मौजूद रही सैफ्टी के बाद सभी अधिकारी मौजूद राज जैसे की PWI राम जी प्रताफ सिंह आरपी एस रक्षाबल वर जी आरपी वर सीविल पुलिस भी मौजूद रही लखिमपूर खीरी से रोहित मिश्रा की रिपोर्ट लखिमपूर के शिविल पुलिए से लेकर मैलानी दाख की मौजूद का सेक्ष्टन है जितने भी ट्रैक से समद्रिक पारमीडर्स है कि यह विजब कि शारे में जेटर के फिर स्यारे साव अपने अब तक चाहिए प्रक्राइशन मिलने के बाद इसने विए अपनी आप्सेवरेशन गीए अप्सेवरेशन इसको जटी से जंदी कफ्णाई किया जाएगा अबनिस्रेशन बाद शुनीर है जल्दी है जल्दी से दिवाली के एक दिन पूरोब सूबे के कैबिनेट मंती नंद गोपाल गुपता नंदी और उनकी पत्नियम प्रयाक राज की मेयर अभिलाशा गुपता ने गरीब बच्चों के साथ दीप पर्वा की खुशियां मनाई सौ से जादा गरीब बच्चों को उन्होंने कटारा इस्थित यूनिक बाजार में दिवाली की खरीदारी करवाई से बच्चों के लिए लाए लावा बठाई से लेके अपने पूता हमदा सारी विवस्ता पूंकी तारी जादे घर में खुश्यां जिए जादारी कि लिए नहीं पाएंगे इनके मन में जुक होगा इसलिए परिवार में इतने बच्चे इन सब को लें इस तरह करीब डिरों सो बच्चे हो गए ते लेके लें इस दोरान किसी बच्चे ने जूते लिए तो किसी ने कपड़े खिलोने के साथ दिवाली की आतिश बाजी और मिठाईया भी बच्चों को दिलवाई गई दिवाली के गिफ्ट पाकर बच्चे खुब खिल खिलाए पिछले वर्स भी नंदी ने विवेका ननमार्ग इस्थित एक मॉल में ले जाकर गरीब और बे सहारा बच्चों को दिवाली की शॉपिंग करवाई थी वहीं इस बार कटारा इस्थित यूनिक बाजार में बच्चों के साथ पहुचे तमाम बच्चों के साथ उनके परिजनों ने भी दिवाली की शॉपिंग की मॉल में बच्चे अपने पसंद की चीजे ढूनते नजर आए गरीब बच्चों के साथ दिवाली मनाने का यह अंदाज दिल को चूने वाला था प्रयाग राज से अगरज यादव की रिपोर्ट और हम और मनुमन्ति लिका चाहत है कि वो बच्चे इस तरए इंका परिवाल इस तरह का है हमें थोड़ी खुशिया दे सके अगर वहां के बच्चे आए हैं और हमारी पुशिस है थी कि वो अपनी पसंद का एक दिल का जो भी वो लेना चाहे पनी पसंद का ले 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 इसके हमें लेके आते हैं इसलिए यह मैं लेकर आते हैं कि शेपार किया था तो अ चुछा साल है कोशेश है कि हम इनके बच्चे को कुछी दे सकें और ये बच्चे आगे बढ़कर हमारा बुजिशन काल कुछनों कुछ बनेंगे ये सब तो अगर आगे इनके बुजिश को सवारने में पोड़ा सा साइपो अद्देर बसाए दिवाला हमका पर माल अच्छी में जरू जरू अधिया राचनीती से अध़म मंहत्या आथार प्रामेड राचनीती जाने की पंच और सर्भंच क्या है बद्धिलाव के लग्षे क्या गाउं को आधार भूत सुभिधाएं मिलती है क्या गाउं में पीवे का प्रयाद पाली है क्या गाउं में चिकित सानारिया और सट के गुरुत है इस सबी गुद्धों के लग हमारे आपके बौर आपके सब्सक्राइब के साथ सिर्फ येगे के लगाउं